Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. ITBP की तरफ से assistant sub inspector and head constable recruitment notification release हुआ है। एक और न्यू नोटिफिकेशन आज ही रिलीज किया गया है। इन दोनों ही पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास है, लेकिन इसके साथ में क्या रिक्वायरमेंट है, अदर, अदर जो रिक्वायरमेंट है वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। Application start from today, so आज से इसके एप्लीकेशन स्टार्ट है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। ऑल इंडिया से मेल एंड फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, सो इसमें ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकेंगे। फीमेल कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकती है अगर इंटरेस्ट। आप सभी जानते होंगे अभी कुछ टाइम पहले भी इसका एक नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था आईटीबीपी की तरफ से एएसआई एंड हेड कांस्टेबल के लिए, जिसकी Last date सेवन्थ जुलाई 2020 थी। यानी कि कल इसके जो लास्ट नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ था उसका जो लास्ट डेट थी वो सात जुलाई थी, यानी कल नोटिफिकेशन एप्लीकेशन एप्लीकेशन क्लोज कर दिए गए थे। अभी यहाँ पर ये फिर से न्यू नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है इन दोनों ही पोस्ट के लिए, और आज से आठ से यानी आठ जुलाई से इसके फिर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट किए गए हैं। जो लास्ट नोटिफिकेशन था उसकी जो लास्ट डेट थी उसको एक्सटेंड किया गया है। अगर आपने अप्लाई कर दिया है तो ठीक है, अगर नहीं किया है तो अभी आपके पास टाइम है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सात जुलाई तक तो इसमें आपने अप्लाई किया होगा, लेकिन आज अगर आपको लगता है कि इसकी लास्ट डेट अब चली गई है, अब आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। आज से फिर से इसकी लास्ट डेट एक्सटेंड है, सो आज से आप अप्लाई कर सकेंगे। लास्ट डेट क्या है मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी। ओके, सो चलिए एक एक करके पहले हम इसका ब्रीफली जान लेंगे दोनों ही नोटिफिकेशन। तो सबसे पहले ये जो नोटिफिकेशन है, recruitment to the post of head constable, direct entry और डिपार्टमेंटल दोनों ही तरह से यहाँ पर भर्ती थी। नॉन गजेटेड पोस्ट है, ग्रुप सी की पोस्ट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आप यहाँ पर डेट देख रहे हैं, वन मिनट, आप यहाँ पर डेट देख रहे हैं, इसकी जो लास्ट डेट थी वो सात जुलाई 2022 थी। ठीक है, आठ जून से ये स्टार्ट हुए थे और सात जुलाई 2022 इसकी लास्ट डेट थी और इसको एक्सटेंड किया गया है। वो नोटिफिकेशन भी मैं आपको अभी ऑफिशियल साइट पर बताऊंगी। अभी हम इसको देख लेते हैं। इसमें एच सी एम जो डायरेक्ट वैकेंसी है मेल और फीमेल दोनों के लिए है, तो मेल के लिए एक सौ पैंतीस है, फीमेल के लिए तेईस है, एक सौ अट्ठावन है। बाकी की यहाँ पर आप जो नाइन्टी देख रहे हैं ये डिपार्टमेंटल है। एलिजिबिलिटी में ट्वेल्थ पास है। इसमें आपकी सैलरी लेवल फोर से रहेगी, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ और सेवन सी पी सी से। अदर अलाउंसेस आपके इसमें ऐड किए जाएंगे। एलिजिबिलिटी कंडीशन में एज लिमिट अठारह से पच्चीस साल है। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, लेकिन इसमें आपकी टाइपिंग स्पीड चेक की जाएगी। सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है, ओनली टाइपिंग स्पीड चेक की जाएगी। Thirty five word per minute in English और thirty word per minute in Hindi, दोनों ही लैंग्वेज में से जिस भी लैंग्वेज में आप अपनी टाइपिंग देना चाहते हैं, करना चाहते हैं, आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं। Okay, and head constable L D C के लिए है, सो यहाँ हम नहीं देखेंगे। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए जो थी वो हमने देख ली है।
रिलैक्सेशन मिल जाएगा अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, वैसे इस पर मैं डिटेल वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, सो आपको यहाँ पर डिटेल नहीं बताऊंगी, लेकिन हाँ आप चाहें तो इसकी ऑफिशियल साइट से या फिर वो वीडियो लिंक मैं आपको आई बटन पर दे दूंगी, आप उनको विजिट कर लीजिएगा। फिजिकल रिक्वायरमेंट यहाँ पर रखी गई है, हाइट रखी गई है मेल के लिए 165 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर है। इसके बाद रिलैक्सेशन मिल जाएगा अगर आप हिली एरिया से बिलोंग करते हैं, आप S C S T candidate हैं तो आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओके, मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, टैटू से रिलेटेड भी पॉलिसीज यहाँ पर दी गई हैं, सो आप इसको चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट इसका जो सेकंड नोटिफिकेशन है अभी हम वो देख लेते हैं। ये इसका सेकंड नोटिफिकेशन था जो रिलीज किया गया था, recruitment to the post of assistant sub inspector stenographer, direct और डिपार्टमेंटल दोनों ही तरह से थी। सो इसकी भी लास्ट डेट आप देख रहे हैं 7 जुलाई 2022 इसकी लास्ट डेट थी। दोनों ही जो नोटिफिकेशन रिलीज हुए थे दोनों में ही लास्ट डेट 7 जुलाई थी। और यहाँ पर टोटल वैकेंसी फीमेल के लिए 2 हैं और मेल के लिए 19 है, टोटल 21 हैं। ये फ्रेशर कैंडिडेट के लिए हैं, डिपार्टमेंटल के लिए यहाँ पर 17 रखी गई हैं। एज लिमिट देखेंगे तो एज लिमिट यहाँ पर रहेगी 18 से 25 साल। अगेन 12th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे, लेकिन ये स्टेनोग्राफर के लिए asi stenographer, तो यहाँ पर आपका dictation 10 minute at 80 word per minute and transcription 50 minute in English और 65 मिनट्स इन हिंदी रहेगा। तो दोनों में से आपका जो भी रहे और कंप्यूटर पर रहेगा। ओके, सो डिटेल में आप इसका देख लीजिएगा। मैं अगेन यहाँ पर आपको ब्रीफली ही बता रही हूँ। इसमें रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। ओके, मेडिकल स्टैंडर्ड आपका क्या होना चाहिए, हाइट सेम रखी गई है जो हेड कांस्टेबल के लिए है वही यहाँ पर एएसआई के लिए भी रखी गई है। किस तरह से अप्लाई करना है तो आप इसकी ऑफिशियल साइट से ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। फीस यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ बताई गई है, आपको यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ पे करनी होगी। ओके, सो यहाँ पर अभी आपने क्लियरली देख लिया है। अब हम देखेंगे आ, हाँ, सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर दिया गया है, आप चाहें तो इसको विजिट कर सकते हैं। सबसे पहले आपका होगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, देन होगा physical standard test and written examination. Written examination किस तरह से होगा टॉपिक वाइज यहाँ पर दिया गया है, आप चेक कर लीजिएगा। अगर आप चाहें डिटेल सिलेबस के लिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए अब इसका जो नोटिफिकेशन आया है वो देखते हैं। सो, अभी आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर इसकी ऑफिशियल साइट पर हूँ, आईटीबीपी रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर हूँ और आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं SCCM and ASI steno recruitment update. Candidates can submit candidates can submit online applications. Last date इसकी 14 जुलाई कर दी गई है। Applications up to 14 July 2022। Okay, so इसकी जो लास्ट डेट है वो 14 जुलाई 2022 हो गई है, पहले 7 जुलाई 2022 थी। अगर आपने अप्लाई कर दिया है तो आपको फिर से अप्लाई नहीं करना है, लेकिन अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप इसको 14 जुलाई 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। इसी ऑफिशियल साइट पे आप क्लियरली इसका नोटिफिकेशन देख सकते हैं। ओके, सो जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट भी इंटरेस्टेड हो तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप सिलेबस डिटेल चाहते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.